रिकवरी का एक ऐसा एस्पेक्ट है जिसको हम सभी ओवरलुक कर जाते हैं और वो है इम्पल्सिव बिहेवियर। ऑफ कोर्स सफर रिकवरी का बहुत चैलेंजिंग होता है, बट उसके अंदर एक ये जो चीज है वो बहुत बड़ी ऑब्स्टेकल, बहुत बड़ा अड़चन क्रिएट करता है, क्योंकि impulsivity अपने में ही एक बहुत चुस्त और चालाक बीमारी है जो हमें टेम्प्ट करती है कि हम इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन ले, इंस्टेंटली अपने आप को सेटिस्फाई कर लें और उस चक्कर के अंदर हम जो लॉन्ग टर्म रिजल्ट उस चीज का आता है उसको अक्सर भूल जाते हैं। Hello everyone, my name is Rytham Kohli and I'm a psychologist working at Bhatia Neuropsychiatric Hospital and the Hermitage. और आज हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे impulsivity हमारी रिकवरी के ऊपर इम्पैक्ट डालती है। पॉइंट नंबर वन, ये जो impulsivity है वो हमें अपने लिए या दूसरों के लिए साउंड डिसीजंस लेने से रोकती है। जब कभी भी फॉर एग्जांपल रिकवरी में हमारे अंदर क्रेविंग्स के बादल छा जाते हैं तो ये impulsivity प्यार से हमारे पास आके हमें मीठे सपने दिखाती है और हम उन मीठे सपनों के अंदर बहक जाते हैं एंड एज अ रिजल्ट हम पुअर डिसीजंस ले जाते हैं जो कि शायद उस पॉइंट ऑफ टाइम पे हमें वो काले बादलों से, वो बिजली से बचा तो लेता है, but in the long run हमें हमारी जो रिकवरी का सफर जितना हम आगे लंबे आ चुके थे उसमें फिर ड्राउन करके वापस भी ले जाता है। सेकेंडली, ये हमारी इमोशनल वेलबींग के ऊपर भी बहुत ज्यादा असर करता है, क्योंकि जब हमारी लाइफ में टफ सिचुएशंस आते हैं, because as we all know life जो है उसमें अप्स डाउन्स दोनों आने हैं, तो जब वो डाउन वाले टाइम्स आते हैं, वो टफ सिचुएशंस में जब हमें एंजाइटी महसूस होती है, सैडनेस महसूस होती है या एंगर महसूस होता है, तो ये impulsivity हमें रोकती है अपने आप को इमोशनली मैनेज करने से। So instead of taking pause हम impulsivity में रिएक्टिव हो जाते हैं और हमें एक टेम्पररी आउटलेट मिल जाता है, एक ऐसा एस्केप, एक ऐसा एग्जिट मिल जाता है जिससे कि हम भाग सके। ये ल्योर तो हमें बहुत करता है, ये टेम्प्ट तो बहुत करता है, बट इसकी वजह से नंबर थ्री हमारे रिलेशनशिप बहुत ज्यादा स्ट्रेन हो जाते हैं। ये हमारे रिश्तों के ऊपर ऐसा असर करता है कि स्पेशली जब हमें वो काले बादलों ने घेरा होता है, जब हमें सबसे ज्यादा सपोर्ट की जरूरत होती है, ये impulsivity हमें अकेलेपन में ले जाता है। ये impulsivity हमारा उन लोगों के साथ रिलेशनशिप को डिस्ट्रॉय कर देता है जो कि हमारा एक सपोर्ट सिस्टम होते हैं, हमें हेल्प करने वाले होते हैं एट टाइम्स ऑफ नीड। पर ये impulsivity आके वो बॉन्ड्स को ब्रेक करता है सो that हमारी जो बेसिकली एडिक्शन है वो और ज्यादा ग्रो कर सके। ये relationships को स्ट्रेन तो कर देता है, पर डरने की बात नहीं है, इस काले बादलों के बीच में एक उम्मीद की किरण भी है। So number one, by acknowledging the role of impulsivity, हमारी लाइफ में ये जो impulsivity क्या रोल प्ले करती है, स्पेशली जब हमने कोई डिसीजन लेना होता है या कोई रिएक्शन देना होता है, हम सबसे पहले उन फेजेस को, उन सिचुएशंस को जानने की कोशिश करते हैं। हमारी impulsivity के लिए वो ट्रिगर पॉइंट क्या है। तो जब हम उसके लिए अवेयरनेस एक लेके आएंगे, then we'll be able to handle ourself और हम उस जगह पे पॉज लेना सीखेंगे ताकि कल को वो रिएक्शन ना आए और उसके आगे सपोर्ट सिस्टम जो है हमारा वो बिगड़े ना। And number two will be कि अपने लिए एक ऐसा सपोर्ट सिस्टम बनाएं कि जब इन impulsivity या एडिक्शन के कुछ जो कैरेक्टर डिफेक्ट्स है वो आते भी हैं तो हम ये सपोर्ट सिस्टम्स के पास, हो सकता है आपकी फैमिली मेंबर्स या फेलो मेट्स या आपके काउंसलर्स, कोई भी ऐसे लोग हों जिनके पास आप जाके अपनी शेयरिंग कर सको। चाहे आप जितना मर्जी गुस्सा हैं, चाहे आपको पता चल रहा है या नहीं चल रहा है कि क्या करना है एंड व्हाट नॉट, हम इम्पल्सिवली डिसीजंस ना लेके इन सपोर्ट सिस्टम वाले ग्रुप्स के पास जाएं, अपनी शेयरिंग कीजिए। हो सकता है आपको उस चीज का सोल्यूशन ना मिले, बट ये जरूर होगा कि आप हल्के हो जाएंगे। सो, चाहे impulsivity हमारे रिकवरी के अंदर चैलेंजेस लेके आता है, बट धैर्य के साथ, अपने अंदर अवेयरनेस लाने के साथ और सही कोपिंग मैकेनिज्म्स को सीखने के साथ रिकवरी आसान हो सकती है।